तो दोस्त, इस वीडियो पे मैं इस टॉपिक के बारे में बात करने वाला है, वो है पानी का जो टांक है ऑटो ड्रिंकर में कितना हाइट पे रखना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर्स भाई मुझे ऐसा कमेंट कर रहे हैं हर वीडियो के नीचे, मतलब वो नया poultry farm कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, तो वो हमको पूछ रहा है कि पानी का जो टांक है उसको कितना हाइट पे रखने से ये जो ऑटो ड्रिंकर है मतलब सही से काम करता है। तो दोस्त, उससे पहले मेरा चिक्स के बारे में एक बार बता दूं कि आज चिक्स का एज है थर्टीन डेज़ और आप देख पा रहे हैं कि सेवेंटी फाइव परसेंट स्पेस में ऑलरेडी इसको दे दिया। और चिक्स का एवरेज सिचुएशन एक बार नज़दीक से देख लीजिए कि अभी मतलब चिक्स का सिचुएशन जो है वो ठीक ही है, प्रॉपर फीड इंटेक कर रहे हो और प्रॉपर पानी भी इंटेक कर रहे हैं। तो दोस्त, इस तरह से आपको भी मैनेजमेंट करना चाहिए जाके पंद्रह दिन के अंदर आपका चिक्स का बॉडी वेट पाँच सौ से ऊपर जाए। तो दोस्त चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। और दोस्त, ये ऑटो ड्रिंकर जो है इसको प्रेशर कंट्रोलर का आपका कोई दरकार नहीं पड़ेगा। इसको सिर्फ आप दो लाइन जो पाइप है, मतलब इस पाइप से पानी आ रहा है टंक से, और मैंने इधर में एक ठो लाइन बनाया और वहाँ पे एक ठो लाइन बनाया। आप देख पा रहे हैं कि दो लाइन में पानी आ रहा है टंक से। और दोस्त मैं क्या किया, ये जो पानी का जो लाइन है इसके ऊपर हाइट करके जो बाहर पानी का टैंक है उसको मैंने इंस्टॉल किया। जाके पानी का जो फ्लो है आपको पता है कि नीचे तरफ जाता है, तो जाके मतलब ऐसा आपको नहीं करना है कि पानी टैंक में पानी भी रह गया और पानी नहीं आ रहा है। तो आप जो मेन पाइपलाइन आप बना रहे हो उसके ऊपर आपको बनाना है, जैसे कि मेरा आठ फीट में है। और इसमें एक फ़ायदा है, मैं आपको एक बार बता दूं कि मान लीजिए कि आप सेट पे काम कर रहे हैं, तो ये जो पाइप आप देख पा रहे हैं, एक पाइप वहाँ से आके इस ऑटो ड्रिंकर में आया है, एक डायरेक्ट नीचे आ गया है यहाँ पे। क्योंकि बहुत सारे पोल्ट्री फार्मर्स भाई ऐसा गलती कर देता है कि ये जो पाइपलाइन है इसको थोड़ा सा डाउन कर देता है, और डाउन अगर आप इस तरह से करेंगे, मतलब साढ़े चार फुट या तो फिर पाँच फीट में अगर आप करेंगे, तो से अगर इस ड्रिंकर में पानी, ये जो पतला पाइपलाइन अगर आएगा तो जो काम करेगा, मतलब जो पैदल इधर से जाएगा, तो उसका माथे में टच होने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। तो मैं सलाह दूंगा कि अगर आप ऑटो ड्रिंकर farm में बना रहे हो तो आपको डेफिनेटली पाइपलाइन का हाइट जो रखना है आठ फीट के ऊपर रखना है। जाके कोई पैकेट वैकेट, मतलब मान लीजिए कि कोई फीड का पैकेट लेके आ रहा है, उसको भी जाके ये जो पाइपलाइन है जाके माथे पे टच ना करे। तो इस तरह से आपको भी करना चाहिए। तो दोस्त आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगे। वीडियो अच्छा लगने पर प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर पोल्ट्री फार्म भाई को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके।